देखो, आज अभी हम जो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे ना, उसमें एक थ्योरम लगेगी ऑल्टरनेट segment. इसका प्रूफ तो हम तुम्हें बाद में कराएंगे, लेकिन मैं रिजल्ट बता रही हूँ क्या होता है। Angle subtended by a chord, ठीक है, मान लो कोई भी एक कॉर्ड है, ये angle subtended by a chord with a tangent, ये कोई एक कॉर्ड है, इस कॉर्ड ने इस circle को दो segment में डिवाइड किया, एक segment ये है और दूसरा segment ये पूरा है, ठीक है। तो ये वाली जो कॉर्ड है इस टेंजेंट के साथ इस वाले segment में जो एंगल बनाएगी वो एंगल इक्वल होगा ये कॉर्ड, ठीक है, इस वाले segment में जो एंगल सरकमफेरेंस पे बनाएगी, यानी कि अब ये कॉर्ड एंगल कैसे बनाएगी, एक यहां से और एक यहां से, यानी कि जो एंगल वन है वो किसके इक्वल होगा, एंगल टू के, यानी कि angle one equals to angle two by alternate segment, ठीक है। देखो ये एक कॉर्ड है, ठीक है, इस कॉर्ड ने इस पूरे circle को दो segment में डिवाइड किया, एक segment ये और एक ये इधर का पूरा, ठीक है। तो ये वाली जो कॉर्ड है इस कॉर्ड ने टेंजेंट के साथ इस वाले segment में जो एंगल बनाया that is angle one, वो इक्वल होगा इस कॉर्ड ने ऑल्टरनेट segment यानी कि दूसरे segment पे सरकमफेरेंस पे जो एंगल बनाया उसके। तो इस वाली कॉर्ड ने इस वाले segment में टेंजेंट के साथ कौन सा एंगल बनाया, वन, और इस सेम कॉर्ड ने ऑल्टरनेट segment पे सरकमफेरेंस पे कौन सा एंगल बनाया, एंगल टू, ठीक है। तो एंगल वन बराबर एंगल टू हम ऐसे भी देख सकते हैं। अगर इस वाली कॉर्ड के लिए देखें, ये वाली जो कॉर्ड है, इस कॉर्ड ने टेंजेंट के साथ कौन सा एंगल बनाया, थ्री। अब कॉर्ड चेंज कर रहे हैं हम क्योंकि यहाँ इस तरह से भी लग सकता है, एंगल थ्री बनाया, ठीक है। तो अगर एंगल थ्री ये बनाया और अगर हम यहां देखें तो इसी कॉर्ड ने अनदर segment में कौन सा एंगल बनाया, ये वाला, तो एंगल थ्री किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल फोर के, और ये भी क्या है तुम्हारा, ऑल्टरनेट segment. समझ में आती बात?